शायद उन्हें भी नहीं भागई मेरी आँखों की रोश्णी हसने की कोशिश की परुला ही दिया वियासत जिमुव कश्मी में पलेटगन ने जहां सेंगडो नोजवानों को अपना शिकार बना कर उनके आँखों की रोश्णी छीन ली वही इस पलेटगन की जद में आकर जिल शुपयां के हिंडू इलाके का 14 साला आसिब भी आ गया जो अब इस दर्द को अकेले जहिल रहा है ऐसे में भला आसिब का कौन हमदर्द इस दर्द को बांट सकता है लेकिन आसिब की इस बेबसी में भी आसिब लगातार अपने अकेले हमदर्द याने वालिद को बार बार आवाज दे रहा था लेकिन आसिब के वालिद पुलीस हिरासत में थे इसलिए आसिब की बीनाई की साथ-साथ उसकी आवाजें भी हवा में खोई जा रही थी ऐसे में वादी की नौजवान लीडर और समाजी कारगुन शहला रशीद ने आसिप की इस आहुपकार को करीब से महसूस करके सरकार और पुलीस से आसिप के वाले की रहाई की गुजारश की बहराल शाहला रशीद की छोटी सी कोशिश ने आसिप के वालिद को रिहा करवा दिया लेकिन साथ ही साथ आसिप के उस चहरे को भी मुस्कान बख्ष दी जिसकी शायद आसिप अब तमन्ना ही नहीं करता था ऐसे वे आसिप का पूरा खांदान और शायदार वाले शाहला रशीद की इस हमदर्दी के लिए काफी शुक्र गुजार होकर उसकी काम्याबी और लंबी उम्र की दौाइए करते हैं पेश है शुपयां से वैली आनलाइन के लिए रशी इरशाद की ये खुसोसी रिपोर्ट थ किता है याथ के अध्या खुक्तपूर खुड़ क फ़च्छ गरदी करते के लिए भकष्दे। एक्ट है वो शीला रशीद, शायद वो पीपल्स मुव्मेंट के साथ तालूब रखती हैं तो उन्होंने इनके रेलिज में बहुत काम किया तो वो कामयाब हो गई है और इनका जो वालिद मौतरम है जोगरामत परे वो पुड़ीस कस्टेडी से बहराया और आज वो अपने गर के अफराद के साथ इस दुख की गड़ी में शेरिक है तो इस सिलसले में सबी लोग जो ह तो इस सिलसले में उन्होंने बहुत मदद किया मतलब इसको चड़ारे में